शहर में जब से संचार बंदी हुई है तब से कई बेबस और जरुरतमन लोगों पर भूपमरी आई है ऐसे में नाफपूर के श्रीदत तमंदिर महनुभाव विठलवाडी की ओर से जरुरतमन्दों को अउदूत नगर के पुली चोखी के पास खाना बाटा गया जरुरतमन्दों को संदीब भेंडे और अमोल दादा अंकुलने कर के मारगदर्शन में रोजा ना अलग अलग परिसर में खाना बाटा जा रहा है शहर में जब से संचार बंदी जारी की गई है तब से लेकर आज तक कई जरुरतमन भूक्य प्यास से बैठे है ऐसे में शहर के कई संस्तान तवारा जरुरतमन्दों को खाना बाटा जा रहा है इसी क्रम में विठल वारिस्ति श्री दत्तमंदिर महानुभाव की ओर से अउदूत नगर में जरुरतमन्दों को खाना पिछले 10 दिनों से बाट रहे है कितने दिन हुए क्या कहना है कि कौन सी संस्ता की मारफत दिया जा रहा है दत्तमंदिर विठल वाडी इथून आपन आठ डिवज जाले आच्चा नवा दिवज अपन यह अन्नादान करना मंज़े आन्नादानाची है आशिक लिया आहे कि भूकेलला जयो गाला और आमचा चक्रदर स्वामिन नी सांगित लिल आहे कि भूकेललेला जयो गाला ताने पर देखरे कि इस प्रकार की यह संसे संस्ता है जो यहां पर खाना बाढ़ते वे नजर आ रही है थोड़ा सागर लोगों में आज तो बहुत जादा भीड़े यहां पर छोटे बच्चों से लेके मैला है यहां पर खाना मिल रहा है यह सबसे ऑची बात है और ऐसी शार के कई एसी सांसथा है जो जो ऐसे जरुत बंदों को यहां पर खाना देते हुए नदर आ रहे हैं आप थोड़ा से यहां पर पंकर के बते हैं कि देखिए महिला और पूश की किस प्रकार से एक फिट के अंतर पर यह लोग खड़े हैं और खाना लेने के लिए पूरी तरह से तैयार है और प्रति दिन इसी प्रकार से दप्त मंदिर के और से यह खाना का वितर्न किया जाता है और दूत नगर से कैमेरा परसर सुबाज बूटले के साथ संजय मिरे इन बीसे न्यूज नागपूर